नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी भी पाकी और आगस्त भले ही आने वाले एपिसोट में आपको रिम्यास करते नजर आए भले ही पाकी के मन में अब आगस्त को लेकर धीरे धीरे पी लिंक्स जाग रही हो लेकिन फिर भी वो अभी भी आगस्त के चंगों से आजाद होना चाहती है वो नहीं चाहती है कि आगस्त का कंट्रोल पाकी कि जिल्दगी पर रहे तो बस यहां पर भी आप देखेंगे कि कुछ ऐसा करने वाली है पाकी दरसल आपको बताते हैं कि जो इशान है वो पहुच गया है पाकी के पापा को और बाकी लोगों को लेकर यहां पर प पाफी हैरान हो जाता है और दीरे दीरे जिस तरीके से पाकी उसके करीब आ रही है उसे देखकर आगस्त को बहुत अच्छा लगता है लेकिन आपको बताते हैं कि क्या हुआ है आगस्त और पाकी की एनिवर्सरी है और मन्थ एनिवर्सरी है यह और इसे दोनों लेकिन पाखी यहीं पर एक चाल चलती है और पाखी जो है वो आगस्त के एक ड्रिंक में कुछ मिला देती है और फिर इसके बाद यहाँ पर आगस्त जो होता है वो बेहोश हो जाता है और फिर उसे जकर देती है बेडियों में और फिर यहाँ पर किसी तरीके से यहाँ से नि निकल पाती है या नहीं तुकि ऐसी चीज़ें सामने आरे जैसे उस दिन अगर चाहती तो पाकी बहुत आराम से निकल सकती थी लेकिन पाकी उस वक्त क्यों नहीं निकली यह देखने वाली बात है और यहां पर अब पाकी जो है वो कुछ इस तरीके से निकलने की कोशिश कर पाकी है यहां से वह निकल पाती है और दूसरी चीज़ यह है कि पांखी ảंगस्त के बीच अब क्या होने वाला है क्या पाकी जो है वो पुरीग्जा या बाफ कर देगी क्या बाधिक हम पांगर संट के बीच अच्छी औरमैंस आप सब को देखने पराकी है कि आगस्तill को बहुत सारे सिल्पित्य दिखाते हैं आप सप्सक्ति तु को पता है कि आगस्त in कर दो है और पाखी और आगस्ते की केमिस्ट्री दिखनी चाहिए फणा इश्क में मर जावा सीजन 3 में बहुत सारे ट्विस्ट और टर्न आने वाले हैं और आप सको पता ही है कि जो आगस्ते उसकी सौतेली मा भी आ चुकी है यूग जो है उसका सौतेला भाई है तो ये सारी चीज़े जो है आपको आने वाले ट्रैक में देखने को मिलने वाली है फिलाल यहाँ पर पाखी ने जो है ये एक्शन लिया है और एक बार फिर से आगस्ते को बेहोश किया है ड्रिंक में कुछ मिला कर फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही